ठंड वो फील कर रहा हूं मैं अभी से हैलो जी की हाल चाल सारे अनू सत्सी अकाल नमस्कार आदाप तो भाई लोगों कैसे आप लोगोप करता हूं आप सभी लोग अच्छी होंगे जी और आज ना बहुत ज़्यादा थकान हो गई थकान कैसे हो गई कि पैकिंग थोड़ी ब बैटरी में दोबारा से इशू ना आ जाये तो भाई थोड़ा बहुत बाइक बाइक चला के आए तो अभी बाइक खड़ी कर दिया है थोड़ा भी आपको दिख रहा है कि सास भी फूल रहे है मेरे तो थोड़ा सास में सास आने दो तो भाई लोगों आप सभी लोगों को बहुत लबी लॉंग राइड पर जाने वाला हूं और भाई ना फूल पैकिंग शेकिंग हो चुकि है सब कुछ रडी है बस टाइम होते ही निकल जाएंगे और बहुत जल्दी निकलने वाला हूं भाई आज है 21 और मैं निकलने वाला हूं कल रात को मतलब परसो सुबा में गेना जाएगा रात को तीन बजे में निकल जाऊँगा यह वाला व्लॉग डालके एडिट करके आपके लिए डालकी जाऊँगा तो सोचा यार एक जाने से पहले एक व्लॉग डाल देता हूं क्योंकि फिर उसके बाद बहुत लंबा ब्रेक लग जाएगा क्योंकि मेरे ल लाइफ में मैंने तो कभी नहीं देखी इतनी ओवर लोड़ेड हिमालियन टुरिंग पॉपस के सबसे मैं कहता हूं आपने भी नहीं देखी होगी और अभी मैं आपको भी दर्शन करवा देता हूं उपनी हिमालियन के फॉल उन रेडी करके खड़ी कर दिये मैंने तो कई लोगों ने बोला कि भी या टूरिंग के लिए आपने जो जो ऐसे सेरीज लगाई हूं यह प्लीज एक बार उसका व्लॉग बनाओ दुबारा से जब मैंने शुरू-शुरू मैं ली थी उस पर जब कुछ ऐसे सेरीज लगाई थी एक व्लॉग वो भी है मैं जिसकी उपर दिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूँ आया बेटन में तो जाके उस वीडियो को भी चैक इट आउट कर लेना भाई लोगों जो उसके बाद मैंने कुछ लगवाया है तो उसकी वीडियो मैं आपको भी दिखा देता हूँ क्या क्या एड़ाउन करवाया है अपने ज्य मैं अपने बेबी को नाम देने के लिए लैला और मझनू की जोड़ी का नाम जो दिया है वो उसी में दहीं है लैला जो है वो मेरी हयाबुसमाइन है तो ज़्यादा देर करते हैं पनुको अपनी हमालियन पर देखो और में कुछ जरूर से बताना कैसी लग़री है मुरी म dai आप से तो चलो अब लेके चलता हूं आपको अपनी हमालियन के पास सो भाई लोगों है जवर हमालियन बेबी तो देखो भाई चारो दुर्फ से पहले कैसी लग रही है और कैसी नहीं लग रही है फिर इसका जो है वो मैं आपको पूरे डिस्क्राइब कर दूँगा कि अपन आगे से स्टार्ट करने वाले है अपने इसके बाद इसमें क्या-क्या एड़ोन करवाया है तो फर्स्ट अफॉल भाई लोगों बात करता हूं तो पहले है सिर्फ मेरी ये वाली जो लाइट थी ये उपर थी और ये उपर वाली जो लाइट है ये मैंने नहीं लग वाई है तो भाई इसका जो focus है वो बहुत अलग level का है और नीचे में दो light लगी हुई है उपर में चार light लगी हुई है साथ में headlight तो इसका मतलब भाई चलता फिरता light house ही अपना side में लगे हुँ है लोगों extra petrol cans इसमें भाई mobile accessories charging को गिरा और इस side में बात करता हुँ तो भाई fuel can फिर से extra fuel can और ये अपना पूरा toolkit का जुगाड और भाई आगी की बात करी जाए तो मैंने इसमें KTM के mirror लगवाए हुए है hot grips लगी हुए है cruise control लगवा है बाग busters लगे हुए औरिजनल AUM का handle लगवा है तो ये बहुत ही अच्छा चार्जर है I just recommend it for you कि ये बहुत अच्छा चार्जर है fast charging है सारा कुछ ये मैंने लगवाए है भाई BS6 का mobile mount कहलो GPS mount कहलो तो भाई ये ना BS6 का जाना बनाता नहीं है तो ये एक अलग side से बंगवाया था मैंने side में बैचिंग मिल जाएगी हिमालियन के आपको ये अपने bugbusters भाई original वाले देसी वाले नहीं original वाले और यहाँ आपको मिल जाएगा art of moot cycle का भाई लोगो handle बहुत ज़्याद अच्छा है और यहाँ भी bugbusters यहाँ लगवा एक charger और एक बोबू में भी charger है भाई तो यह मिली sufficient है इसमें मेरे अपनी charging वगरा यहीं पर रख लेता हूँ साथ में मैं आपको बताता हूँ भाई और भी क्या कैसे series है तो यह बात करी जाए तो यह आगे वाले DRLs की है यह सेम टैक लगवाया हूँ है मैंने भाई 52 types of indicator changer तो मतब इससे भाई indicator में 52 times change कर सकता हूँ अलग-अलग design में यह जो अपने नया वाली light लगवाई हूई यह वाली है इसका switch है और यह वाली switch की बात करी जाए है तो भाई यह नीचे वाला switch है उसके बात करता हूँ भाई लोगों आप feel कर रहे होगी कि इसमें कुछ अलग-level की seat लगे हुई है यह अपने seat बनवाई है खजान सिंग जी से he is from Delhi और मैंने इनका facebook पे देखा था भाई यह seat literally बहुत जादा comfort है साथ में आपको यह pillow back pillow मिल जाएगा armrest मिल जाएगा I mean backrest पीछे बट यहार इसमें ना इक बंदा नहीं बैठ सकता so I am very clearly कि अगर आप यह seat बनवाने की सोच रहे है तो यह भी याद रखना कि यह सिर्फ single person के लिए double person के लिए नहीं है तो single person के लिए double person के लिए नहीं है तो first of all यह चीज़ जयाद रखना और पीछे वाले backrest की बात करो तो वो इसके साथ attached नहीं है यह जाना का है और यह backrest इसके साथ ही मिलेगा top rack के साथ और top rack के साथ भाई बात करते तो यह अपना top box shingling company का है साथ मैं आप यह दो पैनियर्स देख रहे होंगे आपने हिमालयन वाले पैनियर्स देखे होंगे जो company के रॉयल इंफिल्स के आते हैं बट यह है stringling company के last वाला वीडियो देख लेना उसमें लिंक डाल दूँगा इसका भी भाई एक व्लोग अलग से बना हुआ है stringling company के यह पैनियर्स है और टॉप बॉक्स है यह बहुत बड़ा टॉप बॉक्स है मतब पैनियर्स है रॉयल इंफिल्स दो काफी बड़े हैं और भाई उसके बाद बात करते हैं बाई नहों अब आपको यह फील और उर ऊके यह क्या चीज déjà तो भाई लोग इस मैं लगाया भाई 360 जुगाड और यह जो भाई इस्टिक देख रहे हुए काबं फाइबर की है इंस्टा 360 ए सिफ स्कवज़ू गर इस्टिक एक हिस टिक हैं और साथ में बहाई यह रहाई इ तो भाई लोगों यह जो आपको इस्टिक दिख रही है यह स्टिक कोई हलकी फुल की नहीं भाई पूर यह ना 10 फिट की स्टिक है अपने रख हुआ है अपने बाइक के कुछ पार्ट्स लाइक चैन क्लीनर चैन ल्यूब अब बात करते हैं भाई साइट से तो यहां मैंने आपको दिख रहा हो तो एक माउंट किया हुआ है यहां भी भाई एक कैमरा लगाने वाले हैं अपन बहुत अच्छे अच्छी लोके करने के लिए अराम से जब उस साइट से पहर रख रख के थक जाओ तो यू कैन यूज दिस और इतना कमफर्टेबल फील होता है कि भाई कितना भी लॉंग राइड करो कोई दिक्कत नहीं यह मैंने मोटो मैट की चेंज करवाए हुए है इस पर भाई पैर से लिप होने का क कोई मतलब नहीं चाहिए ऑफ रोडिंग करो चाहिए कुछ भी करो डू वाटेवर यू वांट टो डू और साथ में लगा हुए भाई मोटो गार्ड का रियर मास्टर स्लेंडर किट का गार्ड और इधर ही यह ऑईल के इनका भी गार्ड लगा हुए है यह भी मोटो मैट का रही है और जो भाई अपने माउंट करें नए नए तो वह यहां एक माउंट के हुए है यह अभी आपको वीडियो देखने के बाद ही पता लगा किस लेवल पर वीडियो बनाने वाले इस पार और साथ में यहां भी रिडियेटर ग्रिल रही है मोटो माट की यह खाफी कुछ कवर करती है तो यह आपके सामने भाई मेरी बाइक है मुझे कॉमेंट करके जरूर से बताना क्या अभी भी इसमें कुछ लग सकता है जरूर से बताना भाई लोगों मैं वेट करूँगा क्या अभी भी आपको इसमें कुछ कमी लगती है अगर लगती है तो प्लीज म बहुत एजीली राइट कर सकता है बिना किसी थाकान की तो अगर आपको मेरी इस बाइक में कुछ कमी लगी होगी कुछ और ऐसी सरीज रहती हैं तो प्लीज में को कॉमेंट करके जरूर सी बताना फिर मैं आपको उसका भी सजिशन देने को तयार हूँ तो अभी चलते अंदर फिर आपसे बहुत बहुत आशाते करते हैं और यहां अपने खड़ी है भाई लेला लेला को मैं बहुत याद करूंगा पीछे से आई मिस्यू बीबी लेला आई लव यू बीबी तो भाई अभी अपन अपनी सीट पर आ चुके हैं तो प्लीज कॉमेंट करके मुझे भाई भाई कोई मना नहीं है जिसको जिसकी रेट पूछने है उसको लिंक चाहिए तो प्लीज मेंको डाइरेक्ट कॉमेंट कर सकता है मेरी इंस्टाग्राम आईडी नीचे आ रही है तो जिसको भी जो भी एल्प चाहिए भाई मैं आनी टाइम करने को रेडी हूँ तो बेज़े 99% सबको पता है यह लो नावला और साथ में शुडी हम निकलने वाले भाई 23 को मॉनिंग केलो या भाई 23 की रात को केलो हम यहां से तीन बजी के रांड निकल जाएंगे यह फर्स डेई आपको भाई लोगों पता दो कि हमारी 1100 km की राइड है यस पहले दिन ही हमको 1100 km बाइ सो हमारे लिए कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं खास करके मेरे लिए तो बिल्कुल भी नहीं है मैं बहुत एजी लिए कर सकता हूँ चाहे हाँ इसमें यह कि अपने को 24-25 घंटे regular ride करनी पड़ेगी तो I can do it मुझे कोई कहीं दिक्कत नहीं है सो भाई लोगों बड़ा मज़ा आने वाला इस ride पर है तो बस मैं आपसे यह request करूँ यार आप लोग मेरे साथ बने रहे न इस वीडियो में भाई मजाक नहीं दिल से मज़ा आने वाला है और try करूँआ अच्छे सचे editing करने के बट यह यार मेरे पर time नहीं मिल पाता मेरे को मैं अच्छे से editing नहीं कर पाता हूँ तो please आपको बस यह कि मैं पूरी information दे सकता हूँ आपको जगे बता सकता हूँ दिखा सकता हूँ बस यार editing में थोड़ा मेरा heart tight है आपको नाम भी बोलते था हूँ दीपक भाई आलोग भाई और गुजरात से भी है शुब दीप और कॉलकाटा से शुब दीप है शुबो यह सब लोग मुझे बहुत ज़्यादा support करते है लिटरली दिल से thank you love you मेरे भाई हो तो इतना से कहना चाहूँ को भाई लोगो अपना प्यार बनाए रखना साथ में आगे तक बने रहना यह वाली वीडियो बहुत अच्छे अच्छे लेवल की होने वाली है आगे आने वाली वीडियो जो राइड फर्सों से स्टार्ट होने वाली है तो बस साथ ही साथ में भाई लोगों साथ में बने रहना और स्टोरीज पर अब्डेट रहने के लिए प्लीज में को फॉलो कर लेना मेरी आइडी पर यहां साइड में मेरी आइडी आ रही है तो फॉलो कर लेना और भाईयों मिलते हैं जल्दी से नेक्स व्लॉग पर डिरेक्टली बाइक पर या फिर यहां से इंट्रो करकी जाऊँगा ट्राइ करूँगा जैसा होगा क्या रात को धाई दो बजे उठना नाना ठंड वो फील कर रहा हूँ मैं अभी से इट्स ओके गाईस सो मिलते हैं नेक्स व्लोग में भाई लोगों तब तक ही लिए चाहूँ आपसे इजाजर तिल देन बाई बाई ठेक केर